सितंबर 1893 का ही दिन था जब शिकागों में विश्व धर्म सांसत का आयुजन हुआ था आज के ही दिन स्वामी विवेखानन ने उस वैस्वीक मंच पर खड़े होकर दुनिया को भारत के मानविय मुल्यों से परिचित कराया था आज दुनिया ये मैसूस कर रही है कि 9-11 जैसी वो त्रास्दी भी जिसे भी बिस साल हुए है त्रास्दियों का स्थाई समाधान मानवता के उनी मुल्यों से ही होगा एक और हमें इन आतं की घटनाओं के सबक को याद रखना होगा तो साथ ही मानविय मुल्यों के लिए पूरी आस्ता के साथ प्रयास भी करते रहना होगा साथियों आज 11 सितंबर को एक और बड़ा आउसर है आज भारत के महान विद्वान दार्शनीक और स्वातंत्र सेनानी सुब्रमन्यम भारती जी की सोवी पुन्यती थी है सरदार साहब जिस एक एक भारत स्वेश्ट भारत का विजन लेकर चलते थे वही दर्शन महा कभी भारती की तमिल लेखनी में पूरी दुव्यता से निखरता रहा है जब वो कहते थे कि हिमाला है हमारा है तमिल लाड़ु में रहते थे और सोच कैसी और वो कहते थे हिमाला हमारा है जब वो कहते थे कि गंगा की ऐसी धारा और कहां मिलेगी जब वो उपनी शदों की महिमा का वरण करते थे तो भारत की एकता को भारत की स्रेष्ठता को और भव्यता देते थे। सुब्रमन्यम भारती ने स्वामी विवेकान से प्रेणा पाई, स्री अर्विंदो से प्रभावित हुए और काशी में रहते हुए अपने विचारों को नई उर्जा दी, नई दिशा दी। साथियों, आज इस अउसर पर मैं एक महत्वपुन गोशना भी कर रहा हूं, बनारस हिंदु उनिवर्सिटी में सुप्रमण्यम भारतीची के नाम से एक चैर स्थापित करने का निरने किया गया है, तमिल स्टडीज, तमिल भासा समर्द्य भाषा है, विश्वकी सबसे पुरातन भाषा है, और हम सभी हिंदु स्थान्यों के लिए गर्व की बात है, तमिल स्टडीज पर सुप्रमण्यम भारती चैर बनारस हिंदु उनिवर्सिटी बीए चुके फैकल्टी आप आर्ट्स में स्थापित होगी, ये विद्यार्थियों को, रिसर्थ फैलोज को, उस भव्य भारत के निर्माण में जुटे रहने की निरंतर प्रेणिया देगी, जिसका सपना भारती ची ने देखा था, साथियों, सुप्रमिन्यम भारती ची हमेशा भारत की एक्ता पर, मानो मात्र की एक्ता पर विशेद बल देते थे, उनका ये आदर्श भारत के विचार और दर्शन का अभिन हिस्सा है, हमारे यहां पावरानिक काल के ददीच और कर्ण जैसे दानवीर हो, या मद्यकाल में, महराज हर्सवर्दन जैसे महापूर्श, सेवा के लिए सर्वस्वा अरपन करने की इस परंपरा से, भारत आज भी प्रेणा लेता है, ये एक तरह से, एक ऐसा जीवन मंत्र है, जो हमें सिखाता है, कि हम जितना जहां से ले, उससे कई गुना वापस कर दे, हमने जो कुछ भी पाया है, वो इसी धर्ती से पाया है, हमने जो भी प्रगती की है, वो इसी समाज के बीच की है,